हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं DEEPAK SAHU MYSUCCESSTEAM से आज एक छोटा सा टॉपिक लेके आया हूँ, CRYSTAL। तो CRYSTAL के जो सारे लाइन होते हैं वो सारे लाइन को इस वीडियो के अंदर में कवर करने का कोशिश किया हूँ मैं। प्लस इसके अंदर में जैसे क्या-क्या प्रॉब्लम आते हैं उसको भी थोड़ा बहुत मैं, अ, मेंशन किया हूँ। जैसे कि नेटवर्क सेक्शन में आप रिपेयर कर रहे हैं और नेटवर्क सेक्शन रिपेयर करने के दौरान में आपका सेट हैंडसेट बंद हो जाता है, ठीक है। जैसे कई सारे सेट के अंदर में आपकी सारी वोल्टेजेस मिलने के बावजूद भी आपकी सेट ऑन ना होना, या फिर फ्रिक्वेंसी किस किस सेक्शन में जाके वर्क करता है कि एक CRYSTAL की फ्रिक्वेंसी निकल करके कितने लाइन में डिवाइड होता है, ये सारा चीज़ इस वीडियो के अंदर मैं कवर किया हूँ। तो इस एनिमेशन के माध्यम से मैं आपको समझाने का कोशिश करूँगा कि इसकी लाइन कैसे बनते हैं और कहाँ कहाँ जाते हैं, ठीक है। प्लस इसकी दूसरी, मैं तो एक सिंगल CRYSTAL को अभी कवर कर रहा हूँ, लेकिन अभी जो लेटेस्ट जनरेशन के अनुसार से जो नए मॉडल आ रहे हैं उसमें CRYSTAL छोड़ करके एक अलग से आईसी भी यूज किया जा रहा है, जिस आईसी के थ्रू से हर एक जहाँ जहाँ जो जो सेक्शन को अलग से, अ, फ्रिक्वेंसी का सप्लाई देना है वो सारी सप्लाई उसमें से कैसे चेंज हो रहा है इसी वीडियो के माध्यम से मैं कवर करूंगा आप लोगों को, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हमारे स्टेप की ओर। <clears throat> सबसे पहले मैं यहाँ पर एक पावर आईसी लिया हूँ। पावर आईसी कोई भी हो, अभी का जो नॉर्मल जितने भी नॉर्मल सिंगल पावर आईसी के अंदर में जो जैसे कि example for five A, four A, four X हो गया, आपका नोट फोर हो गया, जितने वीवो के नॉर्मल हैंडसेट हैं जिसमें पी एम नवासी तिरपन, नवासी चालीस, आपके, अ, एम टी तिरसठ संतावन, तिरसठ संतावन V, C R V, M R V, ये सारे सर्किट के अंदर में ये वाली सेक्शन यूज होने वाले हैं, ठीक है। पहले मैं इस एनिमेशन के माध्यम से मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूँ, उसके बाद डायग्राम में भी थोड़ा सा आपको ट्रेवल करा दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक CRYSTAL लिया हूँ 19.2 मेगाहर्ट्ज का, ठीक है, और एक लिया हूँ पावर आईसी। तो सबसे पहले इसके अंदर में पावर आईसी से एक 1.8 का एक वोल्टेज दिया जाएगा इस CRYSTAL को, ठीक है। वो एक एलडीओ वोल्टेज होता है जो पावर आईसी से निकल करके सीधे CRYSTAL में जाएगा। तो CRYSTAL में क्या होता है, CRYSTAL के अंदर में जो पंक्ति होती है, ठीक है, उसके, अ, थ्रू से जो फ्रिक्वेंसी जनरेट होता है, जो ये CRYSTAL बनाया गया है कि उसको एक फ्रिक्वेंसी के माध्यम से बनाया गया है कि वहां से फ्रिक्वेंसी जनरेट कराना है, तो उसकी ऑपरेट क्या होगा, सबसे पहले यहाँ से एक 1.8 की वोल्टेज देने के बदले में वो अपनी फ्रिक्वेंसी निकाल के बाहर देगा, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दो, मैंने इसको 1.8 का एक वोल्टेज दिया और एक ग्राउंड दिया। अब यहाँ पर भी एक सोचने वाली बात है, हर एक आ, लोग सोचते हैं जैसे कि ग्राउंड तो कहीं से उठा के दे दो, तो ऐसा नहीं। ये CRSTAL के अंदर में से पावर आईसी के अंदर में से ही नेगेटिव और पॉजिटिव CRSTAL के दोनों पॉइंट के लिए जाता है। जैसे कि ये हमारा एक टर्मिनल हमारा ये ग्राउंड है ये, और यहाँ ये हमारी पॉजिटिव है। तो देखो यहाँ से पावर आईसी से ही निकल करके ये इसके लिए ग्राउंड जा रहा है। तो ऐसे सभी हैंडसेट के अंदर में देखा गया है, जितने भी हैंडसेट को जैसे कि ट्रेसिंग करेंगे आप डायग्राम बेस के अनुसार से उठा करके। और ज़्यादातर यहाँ पर एक चीज़ और है कि मैं जो समझा रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से, तो ये एक डायग्राम नॉलेज, जैसे कि हल्का फुल्का जो डायग्राम रीड करता है उसके लिए ये एकदम ईजी हो जाएगा समझना, और जो थोड़ा बहुत डायग्राम में अपडेट नहीं है उसके लिए थोड़ा सा ये डिफिकल्ट टाइप का लगेगा। रहने के लिए एक सिंपल सर्किट है, लेकिन यही सिंपल सर्किट को देखो, इसमें एक माइंड में सोच हो जाता है सामने वाले का कि ये तो छोटा सर्किट है, इसी छोटे सोच की वजह से वो इस छोटे छोटे चीज को रिपेयर नहीं कर पाता। ठीक है, तो यहाँ पर देखो इसकी जो ग्राउंड है वो यहाँ से पावर आईसी से निकल रहा है और पॉजिटिव भी पावर से निकल रहा है। तो हम जितने भी इस CRSTAL के अंदर में जितने भी ग्राउंड जा रहे हैं, वो कोई भी हैंडसेट को आप सर्च करके जब देखेंगे ना, तो वो जिस आईसी के अंदर में पावर आईसी, जैसे पावर आईसी से वोल्टेज दिया जा रहा है तो पावर आईसी से ग्राउंड भी दिया जाता है उसको। ठीक है, ये बात का ध्यान रखना। उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं, फिर से मैंने नेक्स्ट किया, देखो पावर आईसी को हमने ग्राउंड दे दिया और पॉजिटिव दे दिया 1.8 का, उसके बदले में हमको 19.2 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी रिटर्न दे दिया ये CRSTAL. अब रिटर्न देने के बाद में यहां से देखो ये 1.8 के बदले में हमारी 19.2 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी निकाल के दे रहा है, और कहां आ रहा है, हमारे पावर आईसी के अंदर ये, और यहाँ यहां से और कहीं नहीं जा रहा है। अब इसकी यदि हमको टेस्टिंग लेना है, ठीक है, इसको हमको चेक करना है क्या हमारा CRSTAL 19.2 मेगाहर्ट्ज का हो, चाहे 38 मेगाहर्ट्ज का हो, चाहे 26 मेगाहर्ट्ज का हो, ये फ्रीक्वेंसी यदि हमको चेक करना है तो ये जगह ये जगह जब हम कभी भी चेक करेंगे तो ये हम मीटर के माध्यम से हम नहीं चेक कर सकते, इसके लिए हमको डीएसओ ही चाहिए। हम डीएसओ से यहाँ पर ही चेक कर सकते हैं कि इसकी फ्रीक्वेंसी यहाँ पर जनरेट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और मीटर से यदि चेक करना है तो वीडियो में बने रहिए, आगे मैं बता रहा हूँ कि क्या आपको मीटर से कैसे चेक करना है और कहाँ पर चेक करना है। ठीक है जी। <coughs> अब फिर से मैं नेक्स्ट किया, नेक्स्ट किया तो ये एक लाइन देखिए, <clears throat> हर एक CRSTAL में लगभग लगभग एक एक्सो का लाइन होता है। एक्सो मतलब ये CRSTAL में जो एक्सो है जो CRYSTAL से जो भी फ्रिक्वेंसी बनता है ज्यादातर एक्स से दर्शाया जाता है। जैसे कि डायग्राम के बेस में अगर आप देखोगे तो इस CRYSTAL को जैसे कि एक्स से स्टार्टिंग किया जाता है, जैसे कि डायग्राम के अंदर में कैपेसिटर को सी से, रजिस्टर को आर से, तो वैसे CRYSTAL को एक्स से दर्शाया गया है इसके अंदर। कोई भी डायग्राम के अंदर में ज्यादातर देखोगे तो 90% डायग्राम के अंदर में आपकी CRYSTAL को एक्स से जाना जाता है, ठीक है। तो एक्सो, ठीक है, एक्सोथर्मल, पीएम एक्सोथर्मल, तो थर्मल का ये तो समझ आ रहा होगा कि एक थर्मल, जैसे कि आप लोग बैटरी कनेक्टर में काम करते हो तो उसमें भी थर्मल रहता है, ठीक है। सीपीयू के लिए अलग से थर्मल रहता है, नेटवर्क सेक्शन का अलग से थर्मल रहता है, वैसे इस CRYSTAL के लिए भी थर्मल दिया गया है, ठीक है। अब इसकी देखो यहाँ पर इसकी वर्किंग एक डिवाइडर सर्किट के रूप में होता है। यहाँ पर देखिए 100 किलो मेगा यानी सॉरी 100, 100 किलो ओम्स का एक रजिस्टर यूज किया गया है और यहां से एक 1.8 का वोल्टेज दिया जा रहा है, ठीक है। तो यहां पर एक एलडीओ वोल्टेज 1.8 का वोल्टेज दिया जा रहा है और नॉर्मल यहां पर 1.8, देखो यहां पर जब तक ये 1.8 वोल्ट यदि इस CRYSTAL की लाइन ब्रेक है तो इस सर्किट में कितना वोल्टेज मिलेगा, यहां पर 1.8 वोल्ट मिलेगा। और यदि इसकी थर्मल सर्किट वर्किंग कंडीशन में है तो उस कंडीशन में लगभग लगभग इसकी आधे के आसपास की वोल्टेज मिलते हैं। यदि ये सर्किट के अंदर थर्मल मतलब एक सेंस इस CRYSTAL के अंदर में हीटिंग टेम्परेचर के लिए यहाँ पर एक एनटीसी लगाया जाता है CRYSTAL के अंदर में, तो लगभग लगभग इसमें भी 80% हैंडसेट के अंदर में ये थर्मल लाइन बना हुआ है, ठीक है। तो पहले इसको आगे समझा देता हूं, उसके बाद इसकी डिफेक्ट यानी कि इसकी वजह से क्या प्रॉब्लम आएंगे उसको मैं समझाऊंगा। इसको मैंने नेक्स्ट किया <coughs> तो यहां पर ध्यान दो, यहां पर एक एनटीसी 100 किलो ओम्स का एक CRYSTAL के अंदर लगा हुआ है, ठीक है। इसके अंदर में CRYSTAL के जो नीचे साइड में हमेशा देखना, कभी भी CRYSTAL जब उठाओगे तो उठाने के बाद में नीचे होल टाइप का बना रहता है, वहां पर एक रजिस्टर मिलेगा आपको। वो रजिस्टर नहीं, वो एनटीसी रजिस्टर होता है, ठीक है। देखो यहां पर मैंने क्या किया है, वन साइड ग्राउंड के साथ में है और वन साइड इस डिवाइडर सर्किट के अंदर में है। तो यदि यहां से 1.8 भेजा जाएगा तो उस कंडीशन में ये रजिस्टर हमारा बन जाएगा R1 और ये एनटीसी रजिस्टर जो बनागा, बनेगा वो हमारा बनेगा R2, क्योंकि ये ग्राउंड के साथ में है, ठीक है। तो यहां से सर्किट ये बताता है कि ये हमारी डिवाइडर सर्किट है, सिंपल सर्किट। इसको अगर देखोगे उसी कंडीशन के अनुसार से तो ये सर्किट बना हुआ है ये, और यहां पर हमारा ग्राउंड है, और यहां से जो बीच वाला लाइन जो निकला हुआ है वो हमारा ये वाली लाइन, ठीक है। <coughs> तो इस सर्किट की मान, इसकी जो कैलकुलेशन होगी वो लगभग लगभग देखिए हमारी सेम सेम वैल्यू का रजिस्टर है, मतलब इसकी वोल्टेज हाफ होगी, लेकिन NTC resistor already room temperature, board की जो टेम्परेचर है उसको नॉर्मल तो कैलकुलेशन करेगा ही करेगा। तो 100 किलो ओम्स के बजाय वो अपनी वैल्यू डाउन कराता है, क्योंकि कोई भी NTC resistor, NTC negative thermal वाली रजिस्टर अपनी वैल्यू डाउन कराता है। तो जैसे ही अपनी वैल्यू डाउन होगा तो यहाँ पर वोल्टेज की खपत और कम हो जाएगी, ठीक है। जितना कम होते जाएगा उसकी रजिस्टर की वैल्यू उतना ज्यादा कम वोल्टेज यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। ये वोल्टेज की कम और ज्यादा इसको हम यहाँ से तय नहीं कर सकते कि इतनी आनी चाहिए। तो एक टेम्परेचर बोर्ड की नॉर्मल टेम्परेचर लेगा, उसके अनुसार से जो रूम जहां पर यूज कर रहे हैं उसकी टेम्परेचर लेगा, उस टेम्परेचर को मान में लेते हुए यहाँ पर जो भी वोल्टेज बनेगा, जैसे कि 1.8 का था, ठीक है, 0.9 वोल्ट बनेगा, तो 0.9 वोल्ट के आसपास आपको वोल्टेज देखने के लिए यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो लगभग लगभग ये 0.78 ऐसे के आसपास में मिलेंगे। मान लिया जाए इसकी प्रॉब्लम को देखा जाए तो हैंडसेट के अंदर में एक टेम्परेचर, वो एक नॉर्मल टेम्परेचर लेके रखा है कि नॉर्मल टेम्परेचर जब भी हमारी बोर्ड की टेम्परेचर के अनुसार से वो अपनी कितनी वैल्यू डाउन कराएगा उसके अनुसार से यहाँ पर उसके रिकॉर्डिंग अकॉर्डिंग यहाँ पर वोल्टेज मिलेंगे आपको, ठीक है। तो कभी भी ये भी अगर एनटीसी रजिस्टर अगर खराब हो जाएगा उस कंडीशन में भी आपकी फ्रिक्वेंसी वहां से बाहर नहीं आएगा, और फ्रिक्वेंसी बाहर ना आने की वजह से हमारी हैंडसेट डेड कंडीशन में रहेगा, ठीक है। क्योंकि ये CRSTAL अगर खराब हो गया उस कंडीशन में आपकी फ्रिक्वेंसी जनरेट नहीं होगा, उस कंडीशन में हमारे हैंडसेट डेड रहेगा। अब इसको आगे बढ़ाता हूं, ठीक है। अब फिर से मैं नेक्स्ट करता हूं इसको। नेक्स्ट करने के बाद यहां पर देखिए ये हमारी सीपीयू, सीपीयू के अंदर में CXOEN, CPU एक पावर आईसी को एक इनेबल सिग्नल भेजेगा। किसके लिए सिग्नल भेजेगा? BBEN का। BBEN का सिग्नल जो होता है ये सीपीयू से यहां से आ रहा है, तो सीपीयू से जैसे ही पावर आईसी को एक सिग्नल जाएगा और इस सिग्नल जाने के बाद पावर आईसी अपनी फ्रीक्वेंसी आउटपुट करना स्टार्ट करेगी। अभी वो आउटपुट नहीं किया, कब करेगा? जब सीपीयू से इनेबल सिग्नल जैसे ही हमारे पावर आईसी को मिलेगा तब के कंडीशन में हमारा पावर आईसी जो भी फ्रीक्वेंसी यहां से आउटपुट कराना है, जहां जहां दूसरे जगह भेजना है, वो अपनी भेजने की प्रक्रिया यहां से आउटपुट करना शुरू करेगा। अब यहां पर देखो, यहां पर तो वही है, यहां से 1.8 दिया गया और फ्रीक्वेंसी यहां पावर आईसी में आके अटक गया। अब जो भी यहां से भेजने की प्रोसेस है वो पावर आईसी की है, तो पावर आईसी वेट करेगा बीबी क्लॉक इनेबल सिग्नल की, तो वो आ रहा है हमारा सीपीयू से। सीपीयू से जैसे ही यहां पर एक सिग्नल आएगा, सिग्नल आने के बाद हमारे यहां पर देखो तीनों सर्किट के अंदर में कौन कौन सा? वाईफाई, ब्लूटूथ, WTR, CPU। तीन जगह तीन आपकी यहां से तीन लाइन बनेंगे। तीन लाइन बनेगा मतलब तीन अलग से फ्रिक्वेंसी की लाइन बनेगा, जहां पर कई सारे सेट के अंदर में आप टीपी भी देखने के लिए मिल जाएगा, कई सारे में रजिस्टर देखने के लिए मिल जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं हम वाईफाई ब्लूटूथ की। तो वाईफाई ब्लूटूथ के लिए भी यहाँ पर देखिए 19.2 मेगाहर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी यहाँ पर वाईफाई ब्लूटूथ में जा रहा है पावर आईसी से निकल के, ठीक है। अब इसमें भी प्रॉब्लम वही आएगा, यदि आपकी वाईफाई ब्लूटूथ में प्रॉब्लम है तो इसकी इसमें भी आपको फ्रिक्वेंसी मेजरमेंट करने पड़ेंगे 19.2 मेगाहर्ट्ज का, ठीक है। अब आते हैं दूसरी, यहां पर देखो पहले मैं RF CLK 2 लिख दिया हूं और यहां पर RF CLK 1, ठीक है। और सीपीयू में जो जा रहा है उसको हम BBCLK के नाम से जानते हैं, ठीक है जी। अब यहां पर रही बात दूसरी, हमारी WTR XO CLK 19.2 megahertz, पहले वाला तो हमारे वाईफाई ब्लूटूथ में जा रहा है, दूसरा वाला हमारा जा रहा है WTR में। कई सारे सेट में WTR लगा है तो WTR के अंदर में XO इन का ऑप्शन रहता है, वहां पर हम 19.2 मेगाहर्ट्ज चेक कर सकते हैं। और कई सारे HDR हैं तो HDR में भी आपको XO इन के नाम से आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इसके वजह से क्या प्रॉब्लम आएंगे, अगर ये लाइन ब्रेक है उस कंडीशन में आपके हैंडसेट के अंदर में NO SERVECE का प्रॉब्लम आएगा, ठीक। अब रही बात, मैं बोला था कि ओनली DSO से आप चेक कर सकते हो, अगर आपको मीटर से चेक करना है तो उस कंडीशन में आप जैसे कि ये हमारी CPU के लिए जा रहा है, CPU के लिए जो ऑपरेटिंग सिस्टम जितने भी ऑपरेट है करने के लिए, जो प्रोसेस के लिए जो भी फ्रिक्वेंसी चाहिए वो फ्रिक्वेंसी CPU को जा रहा है, एक हमारी WTR XO in network section के लिए जा रहा है और एक हमारा वाईफाई ब्लूटूथ के लिए जा रहा है। लेकिन यहां पर रही बात, अगर वाईफाई ब्लूटूथ के लिए यदि अलग से CRSTAL यूज किया गया है तो ये लाइन यहां पर NC के रूप में रहेगा उसके अंदर में, ठीक है। ये दो ही सिग्नल फिर जाएंगे वहां से, क्योंकि नेटवर्क सेक्शन के लिए अलग से आपको सिग्नल नहीं मिलने वाले, ठीक है, अलग से नहीं मिलेगा। वो हमारी यही सिग्नल इस जो CRSTAL से निकल करके इस पावर आईसी के अंदर गया, पावर आईसी जाने के बाद में अलग से तीन जगह डिवाइड हुआ है, जो है वाईफाई, WTR और CPU। अब चेक करने की विधि हम यहां पर DSO से चेक कर सकते हैं और यहां पर हम DSO, DSO plus मीटर, ठीक है, मीटर हम दोनों में से चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां इस पावर आईसी से जो आउटपुट होता है उससे यदि हमको चेक करना है तो हम मीटर या तो DSO दोनों से चेक कर सकते हैं।
नेक्स्ट फिर से यहाँ पर अब आती है बात आरटीसी की। आरटीसी मतलब रियल टाइम क्लॉक, ठीक। जो आरटीसी CRSTAL पहले हमको देखने के लिए मिल जाता था हैंडसेट के अंदर में, लेकिन अभी के जितने भी हैंडसेट हैं उसमें हमको आरटीसी CRSTAL देखने के लिए नहीं मिलता, ठीक है। पहले वाला हम जो देख रहे थे वो आरएफ क्लॉक था, ठीक, आरएफ CRSTAL था ये, लेकिन आरटीसी CRSTAL है। तो जब हम लोग शुरुआती में जब काम करते थे तो हमको ज्यादातर ये मिलता था या फिर ये मिलता था। उसके बाद लेटेस्ट जनरेशन के अनुसार से ये आया, उसके बाद में मेन CRSTAL टाइप का ही आया, लेकिन अब ये बोर्ड में हमको देखने के लिए नहीं मिल रहा है, ठीक है। कभी भी हम पावर आईसी के नियर बाय हो या तो अगल बगल कोई भी सेक्शन को जब हम देखने जाते हैं उस कंडीशन में हमको ओनली सिर्फ एक मेन RF CRSTAL ही देखने के लिए मिलता है। जो हमारी आरटीसी CRSTAL है वो हमको बाहर देखने के लिए नहीं मिलता, इसलिए नहीं मिलता। आजकल के जितने भी हैंडसेट हैं सारे हैंडसेट के अंदर में आपको जो आरटीसी CRSTAL है वो पावर आईसी के अंदर इनबिल्ड ही रहेगा। ओनली पावर आईसी के अंदर से एक आउटपुट ही मिलेगा जिसको हम SLEEP CLK के नाम से जानते हैं, SLEEP CLK. लेकिन कई लोग इसको बोलते हैं कि ये SLEEP CLK आपके स्लीप मोड में जाने के लिए है, तो ऐसा नहीं है, वो उसका नाम है SLEEP CLK. <clears throat> ये हमारी 32 किलो हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी एक सिंगल लाइन से निकल करके डायरेक्ट ओनली फोर सीपीयू को ही जाएगा, अदर कोई भी सेक्शन को नहीं जाने वाला, ठीक है। थोड़ा सा मैं डायग्राम में एक्सप्लेन करूंगा, उतना समय उसको और क्लियर करवा दूंगा, ठीक। अब इसको आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर <clears throat> यहाँ से एक फ्रिक्वेंसी निकलेगा पावर आईसी से जो SLEEP CLK के नाम से रहेगा, वो डायरेक्ट ओनली फोर सीपीयू में जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पर आरटीसी CRSTAL किस काम के लिए आता है? आरटीसी काम आपकी घड़ी टाइम मेंटेनेंस के लिए यूज किया गया है। जैसे कि हम कोई भी डिवाइस में देखेंगे तो हर एक डिवाइस के अंदर में हमको आरटीसी CRSTAL देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो डिवाइस जैसे कि बड़े-बड़े जितने भी मान जाए कोई भी कंप्यूटर, लैपटॉप, सारे चीज में आप देखोगे तो वहां पर जो अभी पिक्चर दिखाया वैसे पिक्चर में जो CRSTAL लगा है वैसे हमको देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन मोबाइल के अंदर में हमको इसलिए नहीं मिलता क्योंकि वो पावर आईसी की इनबिल्ड है। <clears throat> तो यहाँ से जो भी देखो कभी भी कोई भी हैंडसेट के अंदर में जो फ्रिक्वेंसी जनरेट होता है वो 32 किलो हर्ट्ज का ही होता है। चाहे सारे डिवाइस को अगर भी देखोगे तो उसके अंदर में भी 32 किलो हर्ट्ज का ही निकलता है आरटीसी CRSTAL की फ्रिक्वेंसी। तो हम कभी भी उसको चेक करेंगे तो हम 32 किलो हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी हम उसको चेक करना होता है, ठीक है जी। अब <coughs> वो ओनली सिर्फ सीपीयू में गया है, सीपीयू के अंदर में जाने के बाद हमारी टाइम मेंटेनेंस यहां से स्टार्ट करता है <clears throat> कोई भी सिस्टम। जैसे कि एग्जांपल फॉर मान लिया है हैंडसेट को हम डिस्प्ले, जैसे कि डिस्प्ले की लाइट है, डिस्प्ले की लाइट को हम पाँच सेकंड के लिए सेट कर दिए। पाँच सेकंड सेट करने के बाद हमारी सेट पाँच सेकंड के बाद में स्लीप मोड में चला जाता है, ठीक है। तो वो पाँच सेकंड उस सेट को कैसे पता चला कि साठ सेकंड का एक मिनट होता है, तो उसके लिए हमारी ये आरटीसी CRSTAL काम करती है जो अभी दिखाया आपको। और वहां से जो आरटीसी CRSTAL की जो फ्रिक्वेंसी जनरेट होता है उसको हम SLEEP CLK के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये तो हमारी SLEEP CLK हमारी क्वालकॉम के अंदर में नाम यूज किया जाता है, लेकिन यदि इसी को मीडियाटेक के अंदर में देखा जाएगा तो आरटीसी क्लॉक लिखा रहता है, तो हम वहां से चेक कर सकते हैं। हर एक डायग्राम के अंदर में थोड़ा थोड़ा नाम चेंज रहेंगे, उस लाइन को देखोगे तो आपको क्लियर समझ आ जाएगा कि हाँ ये वो आरटीसी के लिए है और ये आरएफ क्लॉक के लिए है। रही SLEEP CLK की बात, SLEEP CLK को कभी भी ये लाइन यदि मिसिंग हो जाता है, ठीक है, मेरा पिछला भी वीडियो आप देखेंगे तो उसमें भी एक दो सेट मैं रिपेयर किया हूँ, उसके अंदर में मान ले जाए देखोगे तो उसके अंदर में SLEEP CLK का लाइन ब्रेक था, उसमें भी हम जब चेक कर रहे थे तो हमारा सेट पोर्ट बना रहा था लेकिन सेट चालू नहीं हो रहा था, जो हमारी आरटीसी CRSTAL वाली। तो ऐसे थोड़ा सा अलग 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 टाइप के प्रॉब्लम दिखाई देंगे आपको CRSTAL की वजह से। और ये मेन CRSTAL अगर बंद हो गया तो सारी सप्लाई आउटपुट होना ही बंद कर देता है। और अगर आरटीसी CRSTAL का अगर सब अगर यहाँ से लाइन कुछ हुआ उस कंडीशन में सेट ऑपरेट पोर्ट बनाने की कंडीशन में रहता है, पोर्ट बनाता भी है, ठीक है। हाँ तो फ्रेंड्स थोड़ा सा हम डायग्राम डायग्राम का भी ट्रेवल कर लेते हैं कि उसमें कैसा है, थोड़ा इसमें ट्रेसिंग करके मैं दिखा देता हूँ कि इसकी लाइन वे कैसे बनता है। हम अभी एक सिंगल CRSTAL के ऊपर में पढ़े हैं, हम CLOCK IC जो अलग से लगा रहता है उसके ऊपर तो हम अभी नहीं पढ़े हैं। तो एक के एग्जाम्पल के तौर पर मैंने एक एट ए का सेट लिया हुआ है और इसके अंदर में ये देखिए यहाँ पर 19.2 मेगाहर्ट्ज़ का एक CRSTAL लगा हुआ है और यहाँ पर आपको आरटीसी CRSTAL तो देखने के लिए नहीं मिलेगा। और अभी के जितने भी हैंडसेट हैं वो सारे हैंडसेट के अंदर में आपको पावर आईसी के नियर बाय ही आपको CRSTAL देखने के लिए मिल जाएगा। हाँ तो जैसे कि मान लीजिए वाईफाई ब्लूटूथ सेक्शन में अलग से कई बार आपको CRSTAL देखने के लिए मिलेंगे, तो वो क्या है, वो CRSTAL वो परमानेंट वाईफाई ब्लूटूथ आईसी के लिए, डब्ल्यूसीएन आईसी के लिए प्रोवाइड के लिए लगाया जाता है। तो उसके लिए फिर उस कंडीशन में हमारी पावर की दो ही लाइन आउटपुट होगा, एक आरएफ क्लॉक और एक बीबी क्लॉक। RF क्लॉक हमारी डब्ल्यू टी आर में जाएगा और बी बीबी क्लॉक हमारे सीपीयू में जाएगा। जैसे कि ये भी है, नेटवर्क सेक्शन में भी कई बार CRSTAL दिया जाता है, ठीक। तो कई लोग यहाँ पर देखे, यहाँ पर हमको कोई भी CRSTAL देखने के लिए नहीं मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पर ये हमारी नेटवर्क सेक्शन है, तो यहाँ पर भी कई लोग बोलते हैं कि ये जैसे कि ये भी CRSTAL है, ये आईसी CRSTAL है, जैसे कि हम लोग CRYSTAL IC बोलते हैं तो CRYSTAL IC है, लेकिन ये फ्रिक्वेंसी जनरेट करने वाली आईसी नहीं है, ये हमारी डुप्लेक्सर है, ठीक है जी। ये हमारी डुप्लेक्सर है और ये हमारी कपलर है। यहाँ पर जो देख रहे हो, बेशक ये CRYSTAL IC है, लेकिन ये हमारी फ्रिक्वेंसी जनरेट करने वाली आईसी नहीं है। ये नेटवर्क सेक्शन के लिए अलग, वर्किंग के लिए लगा है। ये हमारी कपलर है और डुप्लेक्सर है। जो जितनी भी आईसी आपको देखने के लिए मिलता है वो कपलर और डुप्लेक्सर मिलता है, और मेन CRYSTAL हमारे दिखने में ऐसे ही दिखेगा, ठीक है। और आरटीसी CRYSTAL तो देखने के लिए मिलेगा नहीं, क्योंकि हमारे इस पावर आईसी के अंदर में अटैच है, ठीक है। अब आते हैं हम डायग्राम के ऊपर में। अब डायग्राम में हम उसी को सर्च करते हैं, तो यहाँ पर देखिए डायग्राम के अंदर में पावर आईसी के ऊपर जस्ट एक्स तेरह जीरो दो ये हमारी आईसी लगा हुआ है यहाँ पर। इसको हमने कॉपी किया और हम यहाँ पर डायग्राम में आते हैं, डायग्राम में हम इसको पेस्ट करते हैं। तो ये देखिए ये हमारी CRYSTAL है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये हमारी ये दो लाइन है, दो नंबर और तीन नंबर में से एक एक्सटाल नाइनटीन यानी कि 19 मेगाहर्ट्ज इन लिखा हुआ है और लिखा हुआ है एक में एक्सटाल 19 मेगाहर्ट्ज आउट लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से एक, यहाँ से इसको मान जाए इसको इनपुट दिया गया, तो उसी के बदले में ये आउटपुट करके हमको 19.2 मेगाहर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी आउटपुट करके देता है। तो ये दोनों लाइन तो हमारा यहाँ तक क्लियर है, हमको तो इसको सर्च करने की जरूरत नहीं। अब रही बात पी एम एक्सो थर्मल की, तो पी एम एक्सो थर्मल और दो नंबर है X O A D C ground, ये दो लाइन यहाँ पर है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट दोनों लाइन होंगे और यही दोनों लाइन को आदमी स्किप कर देता है करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखो पी एम एक्सो थर्मल को मैंने क्लिक किया और इसको नेक्स्ट किया, तो जस्ट ये पावर आईसी ये उसी की पेज के अंदर में देखो पी एम चार सौ उनचालीस लगा हुआ है, तो इसी के पेज में यहाँ पर नीचे आया हुआ है और यहाँ पर वी रेज एल सोलह वन पॉइंट एट का एक वोल्टेज दिया जा रहा है, रजिस्टर एक रजिस्टर लगा हुआ है, रजिस्टर लग करके अंदर चला गया है। अब ये लाइन जब हमारी डिवाइडर सर्किट कब बनेगा, जब हमारी CRYSTAL के अंदर में जो एनटीसी रजिस्टर लगा है उसके साथ में वो ग्राउंड के साथ अटैच होगा तब के कंडीशन में, क्योंकि ये डिवाइडर सर्किट है और उसी के लिए ये हमारी ग्राउंड है G N D XO A D C ground. इसको भी हम क्लिक करेंगे तो ये भी वहीं पर जाएगा ये, ठीक है जी। तो ये हमारी यहाँ तक की सर्किट है। अब रही बात सीपीयू से इनेबल सिग्नल की, तो यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर M S M B B C L K one E N दिया हुआ है, इसको हम क्लिक करेंगे ये डायरेक्ट आएगा सीपीयू से। ये देखिए यहाँ पर यू एक हज़ार एक ए ये हमारी सीपीयू है, यहाँ पर नंबर नहीं दिया है तो मैं यहाँ पर बता देता हूँ यू एक हज़ार एक, ये देखिए यहाँ पर ये हमारी सीपीयू है, ठीक है जी। अब सीपीयू के अंदर में <coughs> यहाँ देखिए, यहाँ से फिर हम उसको नेक्स्ट करके चले जाते हैं। अब यहाँ पर ये जैसे ही EN सिग्नल आएगा तब के कंडीशन में हमारे यहाँ पर W T R X O C L K, W C N X O C L K और B B C L K one, ठीक है। तो ज़्यादातर इसकी आउटपुट के लिए इनेबल सिग्नल की जो मेन इनेबल सिग्नल बोलोगे वो BBCLK वन के लिए होता है। सीपीयू से ही सिग्नल आकर के यहीं से सीपीयू में जाता है। अब इसको हम पकड़ेंगे BBCLK वन कहाँ कहाँ जाता है, इसको हम जैसे ही नेक्स्ट किए, ये तो नाम अलग है वो नहीं है, तो फिर से हम नेक्स्ट करेंगे। ये देखिए सीपीयू के अंदर यू एक हज़ार एक के अंदर में यहाँ पर आया हुआ है, जहाँ पर BBCLK वन जो गया था, ठीक है। ये हमारी इनेबल सिग्नल जाने वाली लाइन हो गई और जैसे ही इनेबल सिग्नल उसको मिलेगा तो ये हमारे उधर से BBCLK वन आने वाली लाइन हो गई, ठीक है। अब फिर से मैं नेक्स्ट करता हूँ। अब आती हैं यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी तीन ऑप्शन है। यहाँ पर ऑप्शन हमारा तीन दिया गया है, क्लॉक वन टू थ्री, लेकिन यूज कौन सा हुआ है, ओनली दो। तो यहाँ पर भी टेस्टिंग के लिए हम अगर चेक करना चाहेंगे, जो हमारी W C N, W C N I C को जो भी आ, सिग्नल जा रहा है 19.2 मेगाहर्ट्ज का, तो हम इस रजिस्टर में से चेक कर सकते हैं कि हमको दोनों साइड में मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। और अगर इसको सर्चिंग में लिया जा लिया जाता है तो देखते हैं ये जाता कहाँ है। ये W C N XO next किया, नेक्स्ट किया, ये देखिए यहाँ पर यू तीन हज़ार, ये हमारी W C N I C है यू तीन हज़ार। तो यहाँ पर मैं लेआउट में लिख देता हूँ यू थ्री तीन हज़ार इंटर। ये देखिए ऊपर में है यहाँ पर। अब इसको अगर पिक्चर में हम देखा जाए तो यहाँ पर है, यहाँ पर देखो लिखा हुआ है वाईफाई डब्ल्यू सी एन छत्तीस पंद्रह, ठीक है। तो ये हमारी आईसी है वाईफाई ब्लूटूथ वाली। अब उसके बाद में फिर से हम नेक्स्ट, फिर वापस उसी जगह जाते हैं, नेक्स्ट करके फिर आ गए उसी जगह में, क्योंकि ओनली उसी जगह है। अब W T R XO clock की बारी आती है, तो हम तो यहाँ पर कोई भी कंपोनेंट नहीं है तो हम यहाँ पर नहीं चेक कर सकते, ठीक है। तो हम इसको नेक्स्ट करते हैं, तो नेक्स्ट हमारे करेंगे तो हमारी डब्ल्यू टी आर टी आर की ओर वो जाने चाहिए। अब आए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर आते हैं तो हमको एक सीरीज में एक कैपेसिटर मिलता है, एक रजिस्टर मिलता है 220 ओम्स का, ठीक है। फिर एक बार इधर आते हैं तो यहाँ पर एक पैरेलल में एक कैपेसिटर दिखा रहा है सी पच्चीस तेईस, शायद ये एन सी होनी चाहिए, ठीक है। अब इस तीनों में से किसी में भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। वैल्यू से मेजरमेंट आप नहीं करेंगे, इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि ये सीरीज में आ, आपकी कैपेसिटर लग जाने की वजह से आपकी कोई वैल्यू शो नहीं करने वाला, ठीक है, क्योंकि कैपेसिटर से कोई वैल्यू क्रॉस नहीं होता है, सिग्नल आराम से इजी तरीके से क्रॉस हो जाता है, क्योंकि कैपेसिटर के अंदर में सिग्नल क्रॉसिंग ऐसी करंट, ये सारी चीज अलाउ होता है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी डायोड वैल्यू बोलोगे तो वो क्रॉस में नहीं जा सकता, क्रॉसिंग में। तो अगर चेक भी करना है आपको तो इस साइड में आपको चेक करना पड़ेंगे, इस साइड में आप नहीं चेक कर सकते, ओनली वैल्यू की बात कर रहा हूँ। और यदि आप फ्रिक्वेंसी चेक करना चाहते हो तो दोनों साइड में आप चेक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर आने के बाद में मैं इसको क्लिक करूंगा, क्योंकि ये आगे जाएगा तब तो हमको डब्ल्यू टी आर में पहुंचा कि नहीं पहुंचा पता चलेगा। ये देखिए अब आ गया ये डब्ल्यू टी आर के अंदर में एक्सो इन वाली जो मैं आपको बता रहा था, तो ये वो आया यहाँ पर इक्यावन नंबर पिन, ठीक है। और ये है यू पच्चीस सौ ए, तो इसको मैंने कॉपी किया, इसके अंदर में पेस्ट किया। ए को काटना पड़ेगा क्योंकि ए बी वो पेज के अनुसार से रहता है। ये हमारा है यू पच्चीस सौ, ये हमारी डब्ल्यू टी आर है, ठीक है। तो उसके बाद फिर से हम उसी जगह वापस जाएंगे जहां से हम लोग आए थे, और ये हमारी पेज होता है यहाँ से कंप्लीट। अब आते हैं SLEEP CLK. SLEEP CLK के लिए जो आरटीसी CRSTAL है उसके लिए कुछ भी तो वो नहीं दिया है, यहाँ पर कोई भी CRSTAL नहीं है बाहर में, तो ओनली यहाँ से हमारी आउटपुट होने वाला है। यहाँ से इनपुट के लिए कोई भी अलग से बाहर में कोई भी कंपोनेंट ये तो वो सारा चीज़ तो नहीं लगा है, लेकिन हमको ये पता है कि आरटीसी CRSTAL पावर आईसी के इनबिल्ड है, उसी के अंदर लगा हुआ है, तो ओनली वहां से आउटपुट होना है। तो यहाँ पर देखिए SLEEP CLK वन लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर भी एक रजिस्टर है जीरो ओम्स का, इस रजिस्टर में भी आप चेक कर सकते हो, मीटर के भी माध्यम से चेक कर सकते हो और डीएसओ के माध्यम से चेक कर सकते हो, ठीक है। अब हम SLEEP CLK को चेक करेंगे तो ये कहाँ जाने चाहिए, ओनली फोर एक जगह जाएगा, कहाँ पर जाएगा, सीपीयू में जाएगा। अभी तक के जितने भी पीछे जनरेशन के सारे सेट हैं सारे को चेक करोगे तो यही सर्किट मिलेगा, ठीक है। थोड़ा सा डायग्राम, रजिस्टर, कुछ कंपोनेंट ऊपर नीचे आपको दिए मिलेंगे, मीडियाटेक में थोड़ा सा डिफरेंट बनता है, लेकिन लगभग लगभग इसको समझ गए मतलब उसको भी समझ जाओगे। उसके बाद SLEEP CLK को हमने नेक्स्ट किया, नेक्स्ट किया तो डायरेक्ट वो हमारी सीपीयू में जानी चाहिए। तो ये देखिए U one double zero one CPU में चला गया, ठीक। SLEEP CLK यहाँ पर भी लिखा हुआ है सीपीयू के अंदर में, ठीक है। फिर से नेक्स्ट करेंगे, ये कहीं नहीं जाएगा, फिर से रिटर्न उसी जगह में चला जाएगा। ये देखिए आ गए उसी जगह में। तो <coughs> डायग्राम में भी ट्रेवल करना है तो ऐसे करना है। अगर इस रजिस्टर को हमको ढूंढना है, इसमें हमको चेक करना है तो हमने कॉपी किया, लेआउट में गए और लेआउट में हमने इसको पेस्ट कर दिया। तो नेक्स्ट किया तो ये देखिए यहाँ पर सीपीयू के नियर बाय दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हमको कंपोनेंट का लेआउट में हमको क्लियर हो जाएगा कि हाँ यहाँ पर कंपोनेंट लगा हुआ है, ठीक है। अब इसको आगे निकलते हुए मैं आगे निकाल के मैं थोड़ा सा इसके <coughs> डीएसओ में बताता हूँ। देखिए डीएसओ के अंदर में देखिए ये हमारी 19.2 मेगाहर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी जब इसमें डीएसओ में लिया गया था उसके अंदर में इसकी वेव फॉर्म है वो इस प्रकार से बना हुआ है। <clears throat> ठीक है। तो इसकी जो सिग्नल है वो सिग्नल हम यदि डीएसओ से चेक करते हैं तो हमको ऐसे सिग्नल मिलेगा, प्लस हमको मेजरमेंट में 19.2 मेगाहर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी हमको मिलनी चाहिए। बस यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं कपलिंग में एसी सेट करके रखा हूँ, तो ये भी ध्यान रखना एसी डीसी किसको एसी में चेक करना है और किसको डीसी में चेक करना है, ठीक है। ये हमारी पहले हम जो देखे हैं वो हमारा था 19.2 मेगाहर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी डीएसओ से, ये हमारी 32 किलोहर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी है। उसकी डिज़ाइन और इसकी डिज़ाइन में ये देखिए वेवफॉर्म को डिफरेंट है, ठीक है। और यहाँ पर ध्यान दो, यहाँ पर 32 किलोहर्ट्ज 32.7649 के आसपास में रहता है, 32.769, ठीक है। तो यहाँ पर वो लगभग लगभग थोड़ा बहुत ऊपर नीचे दिखाएगा, ठीक है। लेकिन हमको तो ये सिग्नल मिल गया तो इसमें भी हमको समझ आ जाएगा कि ये हमारी आरटीसी CRSTAL की जो फ्रिक्वेंसी है वो यहाँ हमारा यहाँ पर बन रहा है, ठीक है। अब इसी में मैं आगे निकालते हुए, अब जो CLOCK IC है, हम तो मान लीजिए एक नॉर्मल को देख रहे थे अभी कंडीशन में कि नॉर्मल एक CRSTAL से जो फ्रिक्वेंसी जनरेट होता है वो कैसे डिवाइड होता है, लेकिन अभी जो देख, देखने जा रहे हो ये हमारा है CLOCK IC के थ्रू से। जैसे कि CLOCK IC एक आईसी दिया गया है, उस आईसी के अंदर से ऑपरेट हो रहा है पूरे, और उसमें क्या किया था, पावर आईसी से ही निकल करके पावर आईसी में, पावर सॉरी पावर आईसी से निकल करके पावर आईसी में ही जा रहा था और पावर आईसी से आउटपुट होकर के वो तीन जगह डिवाइड किया गया था, ठीक है। अब हम CLOCK IC के बारे में पढ़ेंगे कि एक नॉर्मल CRSTAL वर्किंग अलग था और अभी की डेट, डेट की कंडीशन में अब CLOCK IC दिया जा रहा है हैंडसेट के अंदर में, उसके अंदर में लाइन कितने चेंजेस है। देखो इसको भी समझना एक बहुत ज़रूरी है क्योंकि मेन चीज़ है, इसीलिए मैं इसको आपके टॉपिक में रखा हूँ, क्योंकि इस लाइन को ध्यान न देने की वजह से आपके बहुत सारे सेट रिटर्न हो जाते हैं डेट कंडीशन में। तो इसकी सर्किट को समझना बहुत ज़रूरी है, लेकिन एक ही सर्किट को समझाने में लगभग बहुत टाइम निकल गया। मैं इसको लेसन वाइज कर रहा हूँ। पहले जो अभी जो जितने ये वीडियो देखे हो ये लेसन वन है और इसके बाद में इसकी जो पूरी सर्किट को मैं अभी समझाऊंगा वो हमारा बनेगा लेसन टू, ठीक है, क्योंकि बहुत लंबा चला जाएगा, इसीलिए इसको मैं दो भाग में वीडियो बना रहा हूँ। और इसके आगे के वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कि CLOCK IC कैसे वर्क करता है और इसकी वर्किंग प्रोसेस बिल्कुल अलग है उससे, ठीक है। तो उसको इस वीडियो के अंदर में मैं कवर करने की पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं पार्ट टू में, ठीक है, नमस्कार।